नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं छत्तीसगढ़ के दो विभाग में विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया है। तो इन पदों के लिए कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं, शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए, आप लोगों को प्रति माह कितना वेतन दिया जाएगा, दोस्तों मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स इस वीडियो में इसी के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। तो वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, आप लोग पूरा वीडियो को देखा कीजिए। ये बातें मैं आप लोगों को इस वजह से बोल रहा हूँ ताकि आप लोगों से कोई भी महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट पॉइंट ना छूटे, आवेदन करते समय आप लोगों को कोई भी परेशानी ना हो। पहला विज्ञापन जारी किया है कार्य उप संचालक पशु चिकित्सा सेवाएं जिला जशपुर छत्तीसगढ़ के द्वारा, जिसके अंतर्गत भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। जो भी इच्छुक अभ्यर्थी इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं वे 7 जून 2022 तक आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों आप लोग यहाँ पर पद का नाम देख सकते हो, सहायक पशु चिकित्सा क्षेत्र अधिकारी के टोटल 10 पद पर भर्ती किया जाएगा। प्रतिमाह वेतन दिया जाएगा अट्ठारह हजार चार सौ बीस रुपये। आप लोग यहाँ आरक्षित पदों की संख्या देख सकते हो, कौन-कौन सा वर्ग के लिए कितने कितने पदों पर भर्ती किया जाएगा। इस पद के लिए शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए, मान्यता प्राप्त बोर्ड से बारहवीं परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए और इसी के साथ पशुपालन विज्ञान में डिप्लोमा किया हुआ होना चाहिए। और आप लोग किस प्रकार से चयन किया जाएगा यहाँ पर आप लोग डिटेल से पढ़ सकते हो। तकनीकी शिक्षा के लिए आप लोगों को प्राप्त अंकों के 90% अंक दिया जाएगा। अगर आप लोगों को अनुभव प्रमाण पत्र है आप लोगों के पास तो उसके लिए 10 अंक दिया जाएगा, प्रत्येक वर्ष के लिए 2 अंक। जो भी अभ्यर्थी इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं उनके लिए न्यूनतम आयु होना चाहिए एक एक दो हज़ार बाईस को 18 वर्ष और अधिकतम 35 वर्ष होना चाहिए। छत्तीसगढ़ शासन के नियम अनुसार आयु सीमा में छूट दिया जाएगा। तो दोस्तों जब भी आप लोग आवेदन करोगे तो आवेदन पत्र के साथ समस्त दस्तावेज डॉक्यूमेंट को अटैच करके संलग्न करके दिए गए पते पर आप लोगों को भेजना है। दूसरा विज्ञापन जारी किया कार्यालय कलेक्टर जिला कोंडागांव छत्तीसगढ़ के द्वारा, जिसके अंतर्गत जिले के 5 स्कूलों में विभिन्न पदों पर भर्ती किया जाएगा साक्षात्कार वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से। फाइनली दोस्तों आप लोगों का कोई भी एग्जाम नहीं लिया जाएगा, कोई भी फीस नहीं लिया जाएगा, साक्षात्कार वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से सीधा भर्ती किया जाएगा। आप लोग यहाँ विद्यालय का नाम पढ़ सकते हो और कितने पदों पर इस विद्यालय में भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है वो भी आप लोग डिटेल से यहाँ पढ़ सकते हो। संयुक्त एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय गोलावन कोंडा गांव में शिक्षक पीजीटी स्नातकोत्तर के लिए हिंदी, अंग्रेजी, गणित, रसायन, भौतिकी और शिक्षक जीव विज्ञान के एक एक पद पर भर्ती किया जाएगा। इसी प्रकार शिक्षक टीजीटी हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, संगीत, व्यायाम शिक्षक, कंप्यूटर अनुदेशक शिक्षक के एक एक पद पर भर्ती किया जाएगा। और जो आप लोगों का साक्षात्कार वॉक इन इंटरव्यू लिया जाएगा 6 जून 2022 को दिन सोमवार 11 बजे से लेकर साढ़े पाँच बजे तक आप लोगों का साक्षात्कार लिया जाएगा। स्टाफ नर्स के एक पद पर भर्ती किया जाएगा। प्रयोगशाला परिचारक, विद्युत सहायक और माली के एक एक पद पर भर्ती किया जाएगा। संयुक्त एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय बेड़मा केशकाल में शिक्षक हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, संगीत, व्यायाम शिक्षक, कंप्यूटर अनुदेशक, स्टाफ नर्स, प्रयोगशाला सहायक, माली के एक एक पद पर भर्ती किया जाएगा। इसके लिए भी दोस्तों जो साक्षात्कार का आयोजन किया गया है 6 जून 2022 को 11 बजे से लेकर साढ़े पाँच बजे तक आयोजित किया गया है। संयुक्त एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय शामपुर माकड़ी में शिक्षक टीजीटी स्नातक पास के लिए हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान के दो दो पद पर भर्ती किया जाएगा। इसी प्रकार दोस्तों संयुक्त एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय कोरगांव बड़े राजपुर के स्कूलों में शिक्षक हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, संगीत शिक्षक, व्यायाम शिक्षक, कंप्यूटर अनुदेशक, स्टाफ नर्स, प्रयोगशाला सहायक, इन विभिन्न पदों पर यहाँ के स्कूल में भी भर्ती किया जाएगा। और दोस्तों आप लोग यहाँ शैक्षणिक योग्यता देख सकते हो क्या मांगा गया है। टीजीटी शिक्षक के लिए स्नातकोत्तर पास होना चाहिए, इसके लिए भी 50% अंकों के साथ स्नातक ग्रेजुएट पास होना चाहिए संबंधित विषय में। और माली के लिए शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए आठवीं पास। जो भी इच्छुक अभ्यर्थी इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं उनके लिए न्यूनतम आयु होना चाहिए 21 वर्ष और अधिकतम आयु होना चाहिए 40 वर्ष। और जो आप लोगों को मानदेय दिया जाएगा पीजीटी शिक्षक को तीन सौ पचास रुपये प्रति कालखंड के अनुसार दिया जाएगा और टीजीटी शिक्षक को तीन सौ रुपये प्रति कालखंड के अनुसार मानदेय दिया जाएगा। तो दोस्तों जो भी महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो आप लोगों को जानना बहुत जरूरी था वो मैंने आप लोगों को बता दिया है। अगर आप लोगों को इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहिए तो आप लोगों को मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन दोनों विज्ञापनों का लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां पर जाकर डाउनलोड करके और अच्छे से पढ़ सकते हो। और दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा तो आप लोग अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा ताकि ऐसी ही काम की वीडियो ज़रूरतमंद लोगों तक पहुंच सके। और इस विज्ञापन से संबंधित अगर आप लोगों के पास कोई भी सवाल है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।